नमस्कार दोस्तों, आप सबका मेरे इस यूट्यूब चैनल मंच Dr. Devindra Sehra Show पर स्वागत। आजकल हम अपनी diabetes सीरीज चला रहे हैं और इसमें ये पांचवा एपिसोड है, ये पार्ट छः है। अब तक हम इंट्रोडक्शन कर रहे, कर चुके हैं, कॉम्प्लिकेशन ऑफ diabetes पर बात कर चुके हैं, अपना डॉक्टर कैसे चुने इस पर बात कर चुके हैं। अब हमने पिछले वीडियो में पानी कैसे पिए और खाना कैसे खाएं पर बात की थी, और आज हम बात करेंगे कि हम अपना आहार क्यों लें, कैसा आना, खाना खाएं। आज हम कैसे खाना खाएं पर बात नहीं करेंगे, क्या-क्या खाएं पर बात, क्योंकि ये बड़ा इंटरेस्टिंग विषय है कि हम क्या-क्या खाना खाएं जो न केवल एक डायबिटिक के लिए बल्कि एक नॉर्मल पर्सन के लिए जो आजकल जीता है खाना खाने के लिए या खाना खाता है जीने के लिए, उसको जानना ज़रूरी है। दोस्तों, दिन में किस टाइम क्या खाएं एक बहुत सिंपल तरीका है बताना, मैं उस पर अगले वीडियो में जाऊँ। आज हम बात कर रहे हैं कि हम खाने में क्या-क्या खाएं और क्यों खाएं, कैसे खाएं कि हम बात कर चुके हैं। तो क्या क्या खाएं में बात करने के लिए ज़रूरी है कि हम समझें कि हम क्या खा रहे हैं। और इसकी शुरुआत होती है 1943 में, जब एक पहले मैं ये कह दूं, जो मैं आज बात कर रहा हूँ वो हिस्ट्री भी है और केवल जिज्ञासु लोगों को ये पसंद आएगा चाहे ये वाला टॉक, अदरवाइज आप इसको छोड़ सकते हैं और अगले चैनल में अगली बार अगले एपिसोड में चले जाना। तो मैं ये कह रहा था कि बात शुरू होती है 1943 में, जिसको आप the great Bengal famine कहें। एक बड़ा भीषण अकाल पड़ा था इंडिया में, जिसके अंदर 50 से 60 लाख लोग बचे नहीं थे, मर गए थे भूख के कारण। और ये हमारे इंडिया के 1947 में आज़ाद होने से कुछ साल पहले ही आया था। तब वक्त ऐसा था कि हम गुलाम थे और पूरे दुनिया भर में माहौल ठीक नहीं चलता। बट आज़ादी के बाद क्या हुआ कि 75% तो एपिसोड ऐसा था कि 75% पॉपुलेशन इंडिया की जो थी वो एग्रीकल्चर पे डिपेंडेंट थी। हार्डली 25% थी जो एग्रीकल्चर के अलावा और काम करते थे, क्योंकि इंडस्ट्रियलाइजेशन बहुत कम। तो उस समय अकाल पड़ा करते थे। जो मेरे एज ग्रुप के उनको याद है कि पहले स्केर्सिटी ऑफ अनाज होती, फिर क्या हुआ कि इंडिया ने अनाज मंगाया एक स्कीम पी एल फोर एटी में अमेरिका से। अमेरिका का पी एल फोर एटी उस समय बहुत बदनाम हुआ था क्योंकि P L forty four eighty stand करता है पब्लिक लॉ फोर एटी, जिसके थ्रू अमेरिका ने जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं उनको, गरीबों को, क्योंकि थर्ड वर्ल्ड कंट्री एक सोफिस्टिकेटेड वर्ड है गरीब देशों के लिए, और अमेरिकन की आदत है कि वो ये नहीं कहते कि आप बुरे हैं, वो कहेंगे कि यू कुड बी बेटर। और जैसे अगर आप बिजनेस क्लास में ट्रेवल कर रहे हैं और आपको सारी इकॉनमी क्लास कैटल क्लास लगती है, तो इसी प्रकार से हर एक वेस्टर्न कंट्री में, रईस मुल्कों में, जो उन्होंने बेशक अमीर हमारे इंडिया जैसे कंट्री से खून चूस कर हुए हैं, उन्होंने हम लोगों को थर्ड वर्ल्ड कंट्री कहना शुरू किया था या कहते थे, और उन्होंने पी एल फोर एटी के हिसाब से के नाम से इन कंट्रीज़ को, शुरू में तो शायद उनकी इंटेंशन ठीक थी प्रेसिडेंट आइजनहावर की, जब उन्होंने कहा कि हम इंडिया से या जितने पुअर कंट्रीज़ हैं इनसे खाना इनको देंगे जो खा नहीं पाते अपने आप, बट बाद में इसको एक पॉलिटिकल टूल की तरह इस्तेमाल किया गया जॉन एफ केनेडी के टाइम। तब क्या हुआ कि जो लोग पी एल फोर एटी के थ्रू खाना मंगाते थे, अनाज मंगाते थे अमेरिका से, तो उनको शिपमेंट के, ट्रांसपोर्टेशन के सारा पैसा इंडियन करेंसी में ही अमेरिका को देना पड़ता था। और उससे कई कॉम्प्लिकेशन आती थी, जो अनाज वहाँ तक पहुँचता था काफ़ी ख़राब हो जाता था। तो उसी समय साइमल्टेनियसली एक थे नॉर्मन बार्लो शायद नाम था, उन्होंने वर्ल्ड में पहली बार ग्रीन रेवोल्यूशन की शुरुआत की और इंडिया में ये काम मिला एम एस स्वामीनाथन जी को, जिन्होंने इंडिया में रेवोल्यूशन लाकर, ग्रीन रेवोल्यूशन नाम लाकर अनाज की क्रांति पैदा कर दी। और इंडिया जो पहले अनाज में कम था, यहाँ पर चार गुना वीट बनना शुरू हो गया और इसको ग्रीन रेवोल्यूशन कहा जाता है। लेकिन हर अच्छाई के साथ कुछ बुराई तो आती ही है, गुलाब के फूल के साथ कांटे होते हैं। और इस तरीके से अनाज के बढ़ जाने से शायद कुछ नेगेटिव बातें भी पैदा हो गई और उनमें से एक बात जो मेरी पर्सनल राय हो सकती है कि diabetes का रिसर्जेंस तभी से स्टार्ट हुआ। अगर आप देखेंगे पूरी दुनिया में ये ग्रीन रेवोल्यूशन आया और जिन जिन कंट्रीज़ में ग्रीन रेवोल्यूशन आया उसी टाइम से diabetes का बढ़ना शुरू हुआ और diabetes बढ़ती गई, जिसको आप प्रॉस्पेरिटी का नाम दे दो या जो भी नाम दे दो, बट ग्रीन रेवोल्यूशन इंडिया में शुरू हुआ सिक्सटी या सेवेंटीज़ में और उसके बाद हमारे पास अनाज बहुत होना शुरू हो गया, चार गुना के करीब हमारी प्रोडक्शन बढ़ गई, बट इसके साथ और कॉम्प्लिकेशन है जिस पर मैं अभी बात करूँ। ग्रीन रेवोल्यूशन के कुछ एस्पेक्ट थे। सबसे पहला था उपजाऊ ज़मीन चुनना।
दूसरा नंबर था उस ज़मीन का मैक्सिमम यूज़ करना। जिस तरीके से कॉलेजेस होते हैं, स्कूल होते हैं, बच्चे ज़्यादा होते हैं, तो हम करते क्या हैं, एक मॉर्निंग शिफ्ट होती है, एक इवनिंग शिफ्ट होती है। आज़ादी से पहले ज़्यादातर हमारे यहाँ साल में एक बार फसल उगाई जाती थी मानसून सीज़न में। मानसून अच्छा हो तो सब खुश होते थे। हमें लगान पिक्चर का वो गाना याद होगा कि जब बादल आए थे और क्या गाना गाया गया था। लेकिन अगर फसल ना हो, क्योंकि मानसून ना हो, तो सारा मौसम, सारा साल बेकार हो जाता था। इसलिए न केवल उपजाऊ ज़मीन चुनी गई बल्कि उसको मैक्सिमम यूटिलाइज़ किया गया। मानसून सीज़न में तो खाना खिलाया ही जाता था, फसल बनती थी, बट जो दूसरा सीज़न होता है उसके अंदर भी आर्टिफिशियल इरिगेशन मेथड डेवलप करके उस सीज़न में भी फसल उगाई जाने लगी, यानी कि साल में दो बार फसल उगने लगी। फसल तो दुगनी हो गई, लेकिन सॉइल फटीग में देखो, सॉइल के न्यूट्रिएंट्स डिप्लेनिश होने लगे, कम होने लगे, और उनको जो कुदरती रिप्लेसमेंट मिलती थी वो नहीं मिलने लगी, तो अनाज की क्वालिटी थोड़ी सी ख़राब हो गई। नंबर दो कि खरपतवार होती थी, उसको दूर करने के लिए इंसेक्टिसाइड यूज़ किए जाने लगे। इंसेक्टिसाइड के बारे में ट्रेनिंग पूरी थी नहीं, इंसेक्टिसाइड ज़्यादा मिलने लगे, किसान लोग ज़्यादा फसल उगाने के लिए एंथुजियाज्म में ज़्यादा इंसेक्टिसाइड डालने लगे, ज़मीन के अंदर ज़्यादा इंसेक्टिसाइड गए, जो जैसे हमारे को एंटीबायोटिक ज़्यादा मिले तो हमारे को प्रोबायोटिक्स की कमी हो जाती है, इंटेस्टाइन के बैक्टीरिया ख़राब हो जाते हैं, गट फ्लोरा ख़राब हो जाता है। उसी तरीके से जो सॉइल था उसका नेचुरल बैक्टीरिया कमज़ोर होने लगा और उससे जो अनाज बनने लगा उसकी वो क्वालिटी नहीं थी जो वैसे होती है। तीसरा, फर्टिलाइज़र जो है वो यूज़ होने लगे और वो भी जो है इंसेक्टिसाइड्स के टाइप के थे और ऑर्गेनिक नहीं थे, उससे अपनी कॉम्प्लिकेशन आने लगी। तो अल्टीमेटली जो वीट उसके बाद इस्तेमाल होने लगा है पूरी दुनिया भर में, जहाँ जहाँ ग्रीन रेवोल्यूशन आया वो वो वाला अनाज नहीं है जो उनके फोर फादर्स खाते थे, इंडिया को मिला। ये बेसिक कॉन्सेप्ट है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। तो फिर आप पूछेंगे कि हम क्या खाएं, क्योंकि ये तो सब जगह यूज़ हुआ है, वीट के साथ भी हुआ है, राइस के साथ भी हुआ है, Millets के साथ भी हुआ है, लेकिन ग्रीन रेवोल्यूशन का फोकस वीट के ज़्यादा था, वीट के साथ ज़्यादा था। जो अनाज है इसकी प्रोडक्शन ग्रीन रेवोल्यूशन के बाद चार गुना बढ़ी है, जबकि Millets की दो ही गुना बढ़ी है। तो Millets जो है एज़ कंपेयर टू वीट अभी भी खाने पीने में बेटर है और खाने में हमारे लिए ज़्यादा न्यूट्रिशनल है। और Millets कौन कौन से हैं? जौ है, रागी है, ये बाजरा है और हम इसको चने में मिला सकते हैं और ये मिला के हम आटा खाएं तो कई फ़ायदे हैं। हमें प्रोटीन्स तो मिलेंगे ही, रागी का कैल्शियम भी मिलेगा, आयरन भी मिलेगा। रागी में जो आयरन होता है वो रिचेस्ट सोर्स है millets में रागी आयरन, क्योंकि यह एब्जॉर्ब हो जाता है। अगर आप एप्पल का आयरन देखेंगे तो वो एब्जॉर्ब ही नहीं होता अनफॉर्चुनेटली, चाहे उसमें आयरन होता है। तो रागी की खूबसूरती ये है कि इसका आयरन एब्जॉर्ब हो जाता है और हमारी सेहत के लिए अच्छा है। तो अगर हम millets का प्रयोग करेंगे तो हम कंपेरेटिवली नेचर के पास हैं। और इसीलिए शायद अमेरिका में एक किताब भी छपी है वीट वैली, उनके मैंने वो पढ़ी नहीं, लेकिन उसके प्रिंसिपल्स कुछ भी हों, मेरी पर्सनल राय में millets खाने से diabetes का प्रेवलेंस भी कम होगा और हमारे शरीर में ग्लूकोज की मात्रा भी कम जाएगी। क्योंकि एक बड़ा इम्पोर्टेंट पॉइंट जो मैं डिस्कस करना अब तक भूल गया वो ये था कि ग्रीन रेवोल्यूशन का मेन पार्ट था हाई यील्डिंग सीड्स सेलेक्ट करना, यानी कि उन बीजों को चुनना जो कि ज़्यादा फसल उगाते हों, जो एफिशिएंट ज़्यादा हों, जो ज़्यादा हमारे शरीर में आयरन को, कैल्शियम को एब्जॉर्ब होने में मदद करे। इसका फ़ायदा ये तो हुआ कि आयरन की एब्जॉर्प्शन बढ़ गई, न्यूट्रिएंट्स की, मैग्नीशियम की, मैंगनीज़ की हमारी डाइट में, लेकिन इसके साथ साथ ग्लूकोज की भी एब्जॉर्प्शन बढ़ गई, क्योंकि फाइटेट्स होते हैं जो नेचुरल बैरियर होते हैं, जब आप उनको कम कर देंगे वेरियस आर्टिफिशियल मीन्स, तो बेशक आप आयरन के एब्जॉर्प्शन बढ़ा रहे हैं, लेकिन आप बाकी न्यूट्रिएंट्स के साथ ग्लूकोज की एब्जॉर्प्शन भी बढ़ा रहे हैं। तो कहीं ऐसा तो नहीं कि जब आप खाते हैं इस तरीके का वीट तो ये हमारे शरीर में आयरन और न्यूट्रिएंट्स के साथ ग्लूकोज भी बढ़ा देता हो और आप सोचते रहते हैं कि मैंने ज़्यादा ग्लूकोज खाया है इसलिए बढ़ रहा है। आप जो अनाज खा रहे हैं उसी का ग्लूकोज आपके ब्लड में जा रहा है। मैं ये आपको कहना चाहता था और ये बेसिक मैं बेस बना रहा था ये कहने के लिए कि अगली बार जब मैं वीडियो बनाऊंगा उसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप किस समय क्या खाएं। अभी मैं आपको ये कहना चाहता था कि आप वीट को अवॉइड करें और millets को, जिसको किराने वाले मोटा अनाज कहते हैं, अपनी डाइट में ज़्यादा इस्तेमाल करें। और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का भी इस साल ये थ्रस्ट है, ईयर ऑफ the millets, कि आप millets को ज़्यादा प्रयोग करें, उससे शायद आपकी diabetes का कंट्रोल कहीं बेटर होगा। अगर आप डायबिटिक नहीं हैं तो आपको diabetes होगी नहीं, अगर आप डायबिटिक हैं तो आपकी diabetes बेटर कंट्रोल होगी। तो आज के लिए बस इतना ही। मैं आपसे बस ये रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि इस तरीके के मेरे ओरिजिनल थॉट, जिसके बारे में अब तक मेरे विचार में बहुत डिस्कस नहीं किया गया, अगर आपको उचित लगते हैं तो आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर आपको ये नई थॉट प्रोसेस मिला है तो एक लाइक तो मेरे लिए बनता ही है। और प्लीज़ मेरे इस चेयर, इस वीडियो को शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि जैसे जैसे सब्सक्राइबर बढ़ते हैं और मेरे जेन्युइन सब्सक्राइबर, तो मेरे को एक फीलिंग ऑफ सेटिस्फेक्शन आती है कि मेरा मकसद पूरा हो रहा है अपने आ, समाज में ये अवेयरनेस फैलाना। तो आज के लिए बस इतना ही, शुक्रिया, थैंक यू सो मच।